Hello learners, welcome to Result. जैसा कि आपको पता है कि 2 दिसंबर से 16 दिसंबर के बीच में ऑड सेमेस्टर 2021 के एग्जामिनेशन फॉर्म भरे जाने हैं। तो पहले इसमें अटेंडेंस की बाध्यता की गई थी, जिसको बाद में फिर बाध्यता अटेंडेंस की हटा दी गई थी। लेकिन ये भी कहा गया था कि वही छात्र जो है, उन्हीं छात्र का Admit Card रिलीज़ किया जाएगा जिनकी अटेंडेंस ए के टू के ऑर्डिनेंस के अकॉर्डिंग, उनके कोर्स के अकॉर्डिंग पूरी होगी। लेकिन ये बहुत सारे कॉलेज से ये चीज़ देखी गई है कि यूनिवर्सिटी के पास अटेंडेंस अपलोड नहीं की जा रही है। तो यहाँ पर जो है ये रिस्की हो सकता है कि अभी आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल तो कर ले रहे हैं, लेकिन जब Admit Card जारी किया जाएगा उस वक्त जो है आपके अटेंडेंस के बेसिस पर Admit Card जारी किया जाएगा और अगर आपकी अटेंडेंस नहीं पूरी हुई तो आपका Admit Card नहीं आएगा। तो जिसको लेकर यूनिवर्सिटी ने सर्कुलर जारी किया और सभी कॉलेजेस को पूरा से पुनः अनुरोध किया है कि तत्काल अपनी संस्था से अध्ययनरत छात्रों का अटेंडेंस रजिस्टर बनाएं और समस्त छात्र छात्राओं की अब तक की कराई गई कक्षाओं की उपस्थिति एएमएस पर अपलोड करना सुनिश्चित करें। तो यूनिवर्सिटी ने आज यानी कि 8 दिसंबर को सर्कुलर जारी करके सभी कॉलेज को निर्देश दिए हैं जहां पे भी अटेंडेंस अपलोड नहीं हुई है, क्योंकि बिना अटेंडेंस के Admit Card जारी नहीं होगा। एग्जामिनेशन फॉर्म तो भर ले रहे हैं लेकिन Admit Card जारी नहीं होगा। Wish you all the best, keep watching.